गुड़ मॉर्निंग, आपका 21 पार्ट पत्र लेखन शुरू हो रहा है पत्र क्या है? पत्र के द्वारा हम अपने मित्रों रिष्टदारों को अपने मन की बात असानी से पहुँचा सकते हैं पत्र लिखते समय हमें निम लिखित बातों को भ्यान देना चाहिए पत्र में नाम और पता सही स्थान पर ही लिखा होने चाहिए अगर आप पता सही स्थान पर नहीं लिखोगे तो जरूरी नहीं कि सही स्थान पर पहुँच जाए इसलिए उसमें नाम और पता दोनों ही सही स्थान पर लिखे होने चाहिए पत्र की भाषा सरल और इसपर्ष्ट होनी चाहिए पत्र की भाषा कैसी होनी चाहिए सरल और इसपर्ष्ट जिसे पत्र लिखा जाए उसके संबोधन और अभिवाधन संबदी शब्ध उसकी आयू और पत के अनुसार होना चाहिए जैसे आप अपने से अपने दोस्त या आपने किसी छोटे को लिखेंगे और बड़ों को लिखेंगे और बड़ों को लिखेंगे पत्र की लिखाई बहुत ही सुन्दर होनी चाहिए चलिए अब सबसे पहले अब काश के लिए प्रार्थना पत्र एप्लिकेशन आप किसको लिखोगे स्कूल में अपने प्रिंसिपल को ठीक है तो ये आपको इसी फॉर्म में लिखना है सेवा में प्रधानचारे यहां इलाबाद पब्लिक स्कूल नहीं लिखेंगे आप क्या लिखेंगे लोकमान ने तिलक स्कूल ठीक है क्या लिखेंगे हम लोग लोकमान ने तिलक स्कूल लोकमान ने तिलक इस्कूल ठीक है और इलाबाद की जगे अब क्या हो गया है प्रेयाग राज क्या लिखेंगे प्रेयाग राज और महोदे आपना की महोदे ठीक है, ये सीक्विन्स एक लाइन पर होना चाहिए जराबी आपका हिला नहीं चाहिए ठीक है माउस से करने हम तो थोड़ा स्टेडा आ रहा है ये बिलकुल लाइन विगड़नी नहीं चाहिए ठीक है, और कॉमा सेवा में के बाद कॉमा प्रधानाचार्या के बाद कॉमा लोकमाने तिलक इस्कूल के बाद कॉमा और प्रियाग राज के बाद कॉमा खतम हो जागा फिर महोदया के बाद कॉमा सविने निवेदन है कि मुझे कल राज से तेज बुखार आ रहा है डॉक्टर ने मुझे दो दिन तक का विश्राम करने की सला दी है इसलिए आप से निवेदन है मुझे दो दिन का अफकाश प्रदान करें आपकी अतिक्रपा होगी ठीक है उसके बाद धन्यवाद आपका आग्याकारी शिश्य या शिश्या जो भी होगा लड़की होगी तो शिश्या लड़का होगा तो शिश्या ठीक है यहाँ पे आप अपना नाम लिखेंगे यहाँ पे कक्षा तीन कक्षा तीन ठीक है और दिनांक जिस देट को आप लिखेंगे यह वाली दिनांक नहीं आप अभी आज application लिखेंगे तो आज की date होगी कल लिखेंगे कल की date होगी इस चीज का इस बात का विशेश ध्यान दिया जाएगा कि दिनांक सही लिखी होनी चाहिए जिस भी समय आप जिस दिन paper देने बैठेंगे उस दिन जो भी date होगी अगर यह application आती है तो आपको वही date लिखनी पड़ेगी ठीक है एक तो आपका यह हो गया प्रार्थना पत्र अब साधारन पत्र साधारन पत्र में आप क्या करेंगे इधर दर्दतियु में चीक है इसमें आप इधर अपना address लिखेंगे चीक है यहाँ पे आप अपना पता लिखेंगे क्योंकि बाहर आप का जो होता है वो उसका पता होता है जिसको आप भेज रहे हैं ठीक है यह पत्र है जनम दिन पे जनम दिन पे बुला रहा है अनिमंत्रन देर भेज रहा है किसी को ठीक है और देखिए अब वो मित्र को लिख रहे है तो इसलिए प्रिये मित्र अमित सप्रेम नमस्ते तुमे जानकर खुशी होगी कि इस वर्ष मेरा जनम दिन 23 जुलाई को मनाया को धूम धाम से मनाया जा रहा है इस अफसर पर मेरे पिता जी ने एक सामारो का आयोजन किया है मैं तुम्हें उसमें शामिल करने के लिए आमंत्रित करता हूँ तुम्हारे आने से मुझे विशेश खुशी होगी धन्यवाद सही तुम्हारा मित्र या तुम्हारी सक्षी लड़किया होंगी तो तुम्हारी सक्षी और लड़का होगा तो तुम्हारा पित्र ठीक है इस तरीके से आपको दोनों पत्र तयार करने हैं एक्जाम के लिए यहाँ पे आपका एड्रेस होगा ठीक है ओके चिल्डरन लैंग्विज में आपको दोनों प्रार्थना पत्र भी लिखिए मैं धर कर दे रही हूं Excuse me ma'am हाँ बोलो मैं मैं जैसे करें लिखा अंच़क आ कुछ नंबर की लिए मॉष्ण के लिए कोई आपके अड्रेस में कई लिखा होगा तो पिन कोट लिखा जाता है ठीक है पोस्टल इंडेक्स नंबर उसको कहते हैं ठीक है मैं मैं दोनों पत्र कॉपी में लिखना है और यहां पर आपका जन्द के 23 जुलाई लिखा आप जिस तारीक को होगा आप अगर अभी तारीक लिखिएगा ठीक है ओके मैं ठीक ओके बद्द गुड़ डे